हेलो मैडम, कैसे हो?
I am fine.
Okay, तो आज आप पार्लर आए हो, क्या कराना है आपको?
मुझे Makeup करवाना है।
Makeup कराना है। कैसा Makeup कराना है?
आ, सही सा, अच्छा सा।
सही सा। तो चलिए, इन्हें Makeup कराना है और अच्छा सा कराना है। हम पूरी कोशिश करेंगे इनका Makeup बहुत अच्छा करने की। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं और एंड में आप बताइएगा आपको कैसा लगा।
जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हम facel करने जा रहे हैं, तो उससे पहले मैं स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel parlour of the world में। तो यहाँ पे हम सबसे पहले यूज़ करेंगे सीरम। तो यहाँ पे हम सीरम लगाएंगे अच्छे से, क्योंकि इनकी स्किन जो है हो रही है बहुत ज़्यादा Dark, Dark भी और प्लस ड्राई भी। तो इसलिए यहाँ पे हम सीरम लगाएंगे। सीरम से थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र आएगा और स्किन ग्लो भी करेगी। तो इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे इनका Makeup. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया कंसीलर। ओके, यहाँ पे मैं दो तरह के कंसीलर मिला के करूँगी, ठीक है, ताकि जो इनका स्किन टोन है ना उससे थोड़ा सा वाइट कलर में लेना। अगर आपको कंफ्यूजन हो, जैसा जब भी मैं नंबर बताती हूँ कंसीलर के, तो आप सभी लोग कंफ्यूज रहते हो कि कौन सा नंबर लगाना है। तो इसलिए यहाँ पे मैं आपको यही बोलूँगी कि जो भी आपकी स्किन टोन है उससे, उससे एक नंबर आपको वाइट कलर लेना है। ओके, तो इसके बाद हमने यहाँ अप्लाई कर दिया, इसको अच्छे से आप ब्लेंड करेंगे। तो ब्लेंड करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो ब्लेंडिंग है वो अच्छे से हो और बहुत ही तरीके से हो, ठीक है, ताकि आप जब भी इस पे आई शेड यूज़ करें तो वो ड्राई ड्राई सा ना हो और बाद में फटाफटा सा ना लगे। तो बहुत सारे लोगों की कन्फ्यूज़न ये भी होती है कि भाई हमारा Makeup फटाफटा सा लगने लगता है। तो इनकी आई बोन को अच्छे से हाईलाइट करने के लिए मैं यहाँ पे ब्लशर का यूज़ करूँगी। जैसा कि मैं ज़्यादातर Makeup में ब्लशर का यूज़ करती हूँ, क्योंकि इसका जो हाईलाइटर होता है वो काफ़ी अच्छी शाइनिंग देता है, इसलिए मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आपकी जो भी ड्रेस है उसमें जो भी कलर है आप वो कलर ले सकते हो। गोल्डन है तो गोल्डन ले सकते हो, सिल्वर है तो सिल्वर ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं लूँगी सिल्वर, क्योंकि इनके ड्रेस में सिल्वर सा कलर आ रहा है। अब ये हम इस कलर को अच्छे से अप्लाई करेंगे। इसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे अपना आई शेड। तो हम यहाँ पे आई शेड लगा लेंगे। जो भी कलर है आपको मिक्स करके लगाना है, ठीक है। ये कलर डिसाइड करना आपके ऊपर होता है कि आप कलर किस तरह से बनाते हो। तो मैं ज़्यादातर कलर जब भी बनाती हूँ तो दो कलरों को मिला के एक कलर बनाती हूँ मैं। आपने नोटिस भी किया होगा। तो यहाँ पे शेप देते हुए आपको कलर को मिक्स करना है और अच्छे से इसको शेप देनी है। ओके, तो जिस तरह से मैं कर रही हूँ इसी तरह से आपको करना है। I hope ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और काफ़ी हेल्पफुल भी रहेगी। तो बहुत सारे लोगों की कन्फ्यूज़न रहती है कि जिन लोगों की स्किन Dark होती है उनको Makeup कैसा किया जाए। कभी कभी Makeup काला पड़ जाता है, कभी Makeup भूत जैसा हो जाता है, तो वो भूत जैसा Makeup ना हो, इसीलिए मैंने इस video में आपको एकदम नेचुरल Makeup बताया है। तो यहाँ पे हम अपना आई शेड कर रहे हैं। आई शेड देख सकते हो। आ, कलर आई शेड के जो भी कलर होते हैं वो थोड़ा सा Dark ही रखने चाहिए, ताकि जब भी आपका बेस बने, बेस हमेशा एक ग्लोइंग बेस होना चाहिए, ताकि आपकी जो आईज़ हैं वो हाईलाइट हो।
यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा में ब्लू कलर ले लिया है ताकि वो थोड़ा सा हाईलाइट हो और दूसरा इनकी ड्रेस से थोड़ा सा कॉम्बिनेशन जाए। तो आपकी अगर अलग से कोई चॉइस है, जैसे कि आपके ड्रेस में कोई अलग कलर आ रहा है तो वो कलर भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद हम जो भी हमारा वेस्ट आई शेड हमारे फेस पे गिर चुका है, उसे अच्छे से क्लीन करेंगे। अच्छे से क्लीन करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंसीलर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ओलिविया की सात नंबर पेन स्टिक ली है। और जब भी आपको इस टाइप के कोई भी स्किन टोन वाले मीन्स क्लाइंट मिलते हैं तो आपको हमेशा सात नंबर की पेन स्टिक का इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे कि आपका जो Makeup है वो अच्छे से ग्लो करे और ऐसी स्किन वालों के लिए ये जो येलो वाला कलर पेन स्टिक आती है ना, इस टाइप का यूज़ करना चाहिए। I hope यहाँ पे मैंने अभी तक जितना भी बताया कैसे ब्लेंड करते हैं, कौन सा कंसीलर यूज़ किया है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी। जब भी आपके पास इस स्किन टोन वाले क्लाइंट आए तो आपको हमेशा याद रखना है कि आपको सात नंबर पेन स्टिक का इस्तेमाल करना है या फिर पैन केक का भी इस्तेमाल कर सकते हो। पेन स्टिक लगाने का बेनिफिट ये होता है कि आपका जो Makeup है वो लॉन्ग टाइम तक स्टे रहेगा, काफ़ी टाइम तक चलेगा और इसके ऊपर जो भी हम अप्लाई करने वाले हैं कंसीलर, foundation, जो भी चीज़ें वो इसको एक ग्लो देने में हेल्प करेंगी। ठीक है, तो यहाँ तक आपको video समझ आई होगी, यहाँ तक तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं रही होगी। जैसा कि इस टाइप के फेस में थोड़ी सी दिक्कत होती है, फेस में तो नहीं कहूँगी, कलर में, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे जो भी स्किन टोन वाले आते हैं ना, उनको भूत बना देते हैं या फिर बहुत ज़्यादा काला बना देते हैं। तो हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, हमें सही प्रोडक्ट की पहचान होनी चाहिए, ओके, कि कौन सा प्रोडक्ट ऐसी स्किन वालों के लिए है। तो यहाँ पे मैंने क्या करा कि यहाँ पे मैंने ये ओलिविया की सात नंबर पेन स्टिक लगाई है। I hope यहाँ पे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगी, अभी तक जितना बताया उतना अच्छे से समझ आएगा और आपको इसको अच्छे से ब्लेंड करना है। इसका जो ब्लेंड करने का तरीका है वही मेन होता है। अगर आपने ब्लेंडिंग अच्छे से नहीं किया है तो हो सकता है कि आपका जो फेस है बाद में फटा फटा सा नज़र आने लगे। तो हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, हमें ब्लेंड अच्छे से करना है, थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा देना है, ओके। और हमें अपने नेक वगैरह को भी अच्छे से कवर करते हुए चलना है। आपको ईयर वगैरह पे भी ये कंसीलर वगैरह यूज़ करना चाहिए ताकि आपके नेक और आपके ईयर वगैरह अलग ना नज़र आए, ठीक है। अब हम पूरी बॉडी पे तो कंसीलर नहीं लगा सकते, लेकिन जो जो एरिया हमारा दिखाई पड़ता है उस उस एरिया पे हम कंसीलर अप्लाई कर सकते हैं, ओके। तो I hope यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से समझ आ रहा होगा। इसके बाद देखो मैंने यहाँ पे कंसीलर लिया, एक डार्क स्किन में हल्का सा और एक लाइट स्किन में। तो ये मैं लगाऊंगी इनके आई डार्क सर्कल के पास, ताकि इनकी स्किन जो है, ये जो हमारे डार्क सर्कल होते हैं ना, ये ब्लैक ब्लैक नज़र आते हैं, तो ये ब्लैक नज़र ना आए। जैसा कि मैंने आपको कल भी बोला था कि आज हम Makeup करने वाले हैं इनका, तो कल हमने इनके फेस पे फेशियल किया था। I hope आप लोगों ने वो video अच्छे से जाके देख ली होगी, अगर नहीं देखी है तो जाके देख लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल video और उसमें मैंने सही सही बताया है कि कौन सा फेशियल ऐसी स्किन वालों के लिए होता है। यहाँ पे मैंने यहाँ पे कंसीलर अप्लाई किया, कंसीलर इनकी स्किन टोन का है, ओके। तो यहाँ पे कंसीलर करा है, अब इसको अच्छे से ब्लेंड करना होगा। तो ब्लेंड करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले घिसना नहीं होता, उसे रगड़ना नहीं होता है, टैप टैप करते हुए उसको ब्लेंड करना होता है। देखो मैं किस तरह से कर रही हूँ वो आप ढंग से देख लीजिए। अगर आपको वीडियो में कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट पर रिप्लाई करूँगी। और प्लीज़ बैड कमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा। और आपके लिए ये एक गुड न्यूज़ है कि भाई आपके लिए रोज़ की रोज़ कुछ ना कुछ वीडियोस आती रहती है हमारे इस चैनल पे, पार्लर ऑफ द वर्ल्ड पे। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना चाहिए कि क्योंकि नया नया कुछ ना कुछ कंटेंट हम लाते रहते हैं। यहाँ पे हम कर रहे हैं ब्लेंड, इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करेंगे, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले सकते हो, ठीक है। मुझे भी यहाँ पे टाइम लगा था, लेकिन अगर मैं इसको पूरा टाइम करते हुए दिखाऊँ ना कि कितना कितनी देर तक मैंने इसको ब्लेंडिंग की है, तो हो सकता है वीडियो कम से कम दो तीन घंटे की बन जाए और फिर आप बिल्कुल भी नहीं देखोगे। तो इसलिए आपको थोड़ा सा टाइम देते हुए करना है, ठीक है, क्योंकि Makeup में थोड़ा सा टाइम लगता ही लगता है और ऐसी स्किन में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। और आपको थोड़ा सा ध्यान देना होता है अपने डार्क सर्कल पे, जो भी आई डार्क सर्कल है उन पे। तो यहाँ पे मुझे पता है आप लोगों को बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रही होगी कि यार लुक कैसा आने वाला है। तो लुक बहुत ही ज़्यादा शानदार आएगा, बस आपको ध्यान रखना है ब्लेंडिंग के ऊपर कि ब्लेंड अच्छे से करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है, ब्लेंड करने का तरीका देख लेना है। इसके यूज़ करेंगे पैनकेक को। तो ये पैनकेक यार तुरंत गिर गया था तो ये टूट गया थोड़ा सा, बट कोई दिक्कत नहीं है, आपको तो अच्छे से दिख ही रहा है। तो यहाँ पे हमने पैनकेक का इस्तेमाल किया और काफ़ी अच्छे से करेंगे और आप इनका लुक देखना कितना अच्छा आता है। इसको सबसे पहले हमें वाटर की मदद से थोड़ा सा इसको वेट करना पड़ता है, गीला करना पड़ता है, उसके बाद इसे अप्लाई किया जाता है। इसको अप्लाई करने का तरीका देख लो, टैप टैप करके इसको अप्लाई किया जाता है और कहीं ज़्यादा कहीं कम नहीं करना, आपको सारी जगह इक्वल ही रखना है, ठीक है। देखो किस तरह से मैं कर रही हूँ इसी तरह से आपको करते हुए चलना है। आप चाहो अपने नेक वगैरह को भी कवर कर सकते हो। तो यहाँ पे हम पैनकेक का इस्तेमाल कर रहे हैं। हालांकि अब बहुत सारे लोग अपने Makeup में पैनकेक का इस्तेमाल नहीं करते हैं, लेकिन ये जिन लोगों की स्किन डार्क होती है उन लोगों के चेहरे पे आप कर सकते हो और ये काफ़ी अच्छा लुक देता है। अगर आपके पास टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी का काम है, तो आप पैनकेक से भी बेस बना सकते हो, काफ़ी अच्छा बेस बनता है। आपको मैं बता दूं, पहले के टाइम पे जो भी ब्यूटिशियन हुआ करते थे वो काफ़ी सारे लोग तो इसी पैनकेक का इस्तेमाल करते थे और इसी से ही बेस बनाते थे। तो इसलिए ये जो बेस का काम है काफ़ी अच्छा होता है। आप देखना, देखो मैं इससे बेस बना रही हूँ और इससे काफ़ी अच्छा लुक आएगा इनके ऊपर। और जब भी आपको कन्फ्यूज़न हो कि भाई किसी की स्किन डार्क है, इनकी स्किन पे बेस कैसे बनाएं, तो आप हेल्प ले सकते हो पैनकेक की। ओके, ये इक्कीस नंबर पैनकेक होता है, ये आपकी स्किन टोन जैसा ही होता है, स्किन कलर का ही होता है। तो इसलिए हमें ज़्यादा सोचना भी नहीं पड़ता है इस बेस को बनाने के लिए, ठीक है, कि भाई कौन सा कलर मिला है। तो इसमें कलर जैसा कुछ भी नहीं है, इक्कीस नंबर पैनकेक है और काफ़ी अच्छा इसका लुक आता है। I know ये अभी शादियों का सीज़न चल रहा है तो इसलिए मैं अपने ऊपर भी ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। और यहाँ पे बहुत सारे लोग फोकस करेंगे मेरे हाथों पे, क्योंकि मुझे नीड है वैक्स की, तो मैं भी वैक्स करा लूँगी टाइम निकाल के। तो जब भी हम काम करते हैं ना तो यार कभी कभी हमें अपने लिए टाइम नहीं मिलता है। तो प्लीज़ आप इस चीज़ को अवॉइड कीजिएगा और कुछ भी रॉन्ग कमेंट मत कीजिएगा कि भाई पहले आप अपने आप को देखो, ये वो वगैरह वगैरह, उल्टी सीधे कमेंट बहुत सारे आते हैं, क्योंकि डीमोटिवेट करने वाले लोग भी बहुत सारे हैं इधर। तो इसलिए जो मेरे सब्सक्राइबर है, जो मुझे सपोर्ट करते हैं I wish वो लोग हमेशा मेरे को एक अप्रिशिएशन करेंगे कि हाँ मैम आप करो, हम आपके साथ हैं। ओके तो यहाँ पे हम कर रहे हैं अपना बेस। तो देखो कितना अच्छा लुक आ रहा है यहाँ पे। मैं आपको थोड़ा सा इनका हेड नीचे करके दिखाऊँगी, उससे पहले मैं यहाँ पे इनकी नेक वगैरह पे भी अच्छे से कवर कर देती हूँ। इसके बाद हमने पैनकेक लगा दिया। यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं लूज़ पाउडर, ठीक है। लूज़ पाउडर यूज़ करना मतलब समझ लो कि काफ़ी अच्छा मीन्स फिनिशिंग वाला टचअप जो होता है ना वो आ जाता है। तो यहाँ पे हम लूज़ पाउडर का इस्तेमाल करेंगे, किस तरह से कर रहे हैं वो देख लीजिए। और अब जो लुक आएगा ना, अब जो इनका बेस बन के आएगा सच में बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही गजब का होगा। तो यहाँ पे अब हम लूज़ पाउडर लगा रहे हैं ब्लशर ब्लशर ब्रश की मदद से, ओके। तो यहाँ पे हमने लूज़ पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ, बहुत अच्छे से करने की कोशिश करूँगी। और मैं जब भी कोई काम करती हूँ आप सभी लोगों को भी बोलती हूँ कि अपने पूरे एफर्ट्स लगाओ, अच्छे से काम करने की कोशिश करो। प्लीज़ यहाँ पे अब बहुत सारे लोग कमेंट करेंगे कि ये नहीं होता, ऐसे नहीं लगता, वैसे नहीं लगता। तो मुझे जैसा आता है या फिर मैंने अपनी लाइफ में जो भी सीखा है वही सारी चीज़ें मैं आप सभी लोगों के साथ शेयर करती हूँ। मुझे पता है यार आप लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम होती होगी ये बैक साउंड की वजह से, लेकिन यार मैं क्या करूँ, मैं पूरी कोशिश करती हूँ आपके लिए कि बैक साउंड, ये जो हॉर्न वगैरह के साउंड आते हैं वो ना आए, लेकिन आई होप आप लोग अंडरस्टैंड करोगे चीज़ों को। और यहाँ पे मैंने पूरी पूरी कोशिश करी इनको अच्छे से अच्छा बेस देने की। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम अपने कॉन्टूर वगैरह जो करते हैं ना उसके वो कॉन्टूर तो नहीं है, लेकिन इसकी जगह हम कैसे कर सकते हैं, जो हमारे आई शेड के ब्राउन कलर होते हैं ना उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे हम ब्लशर, अपने जो ब्लशर वाली लाइन होती है उसको हाईलाइट करने के लिए और जॉ लाइन को, ठीक है। तो आप देख सकते हो किस तरह से इनका लुक आने वाला है। और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप अगर Makeup कर रहे हो तो आपके पास सारी ही चीज़ें होनी चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। आपके पास जो भी चीज़ें हैं वो आप कर सकते हो। और ये video मैं उन लोगों के लिए बनाती हूँ जिन लोगों के पास प्रोडक्ट बहुत सारे नहीं है या फिर वो नहीं खरीद सकते, तो वो लोग इस video को ज़रूर देखें ताकि उनको पता चले कि कम प्रोडक्ट में भी अच्छा Makeup किया जा सकता है, ठीक है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपके पास सारी चीज़ें होंगी तभी आप Makeup स्टार्ट करोगे, तभी आप सीखोगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको जो भी सामान है आपके पास उसी से आप अच्छा भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसीलिए आपको जो भी चीज़ें सीखनी है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी जो कि न्यू न्यू होंगी और बिल्कुल भी एक्सपेंसिव नहीं होंगी, वो सारी चीज़ें आपके बजट में होंगी। तो यहाँ पे अब हमने इनकी जो नोज़ वगैरह इसको पतला करते हैं ये भी हमने कर दिया है। I hope यहाँ पे आपको पसंद आएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इनके ब्लशर करेंगे, ओके। इनके ब्लशर करेंगे अच्छे से, इनके ब्लश को चमकाएंगे।
तो देखो ब्लशर करने का तरीका देख लीजिए किस तरह से मैं ब्लशर कर रही हूँ। ये तो ज़्यादातर सभी को ही आता है और काफ़ी अच्छा भी रहता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी लगता है। तो यहाँ पे मैंने कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पे हम इनकी नोज़ पे भी थोड़ा सा ब्लशर कर देंगे ताकि इनकी जो नोज़ है वो थोड़ी सी शाइनिंग करे। देखो यहाँ पे अब कर दिया, अब हम इनके आईब्रो सेट करेंगे। तो हमारे पास जो, हमें ज़रूरी नहीं कि आईब्रो पेंसिल ही यूज़ करो। मैं तो जब भी Makeup करती हूँ, मैं हमारी जो किट होती है ना, जो हमारी आई शेड किट होती है, हम हमेशा उसी का इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि मैं जब भी इससे आईब्रो सेट करती हूँ ना, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी मीन्स अट्रैक्टिव आईब्रोज़ लगती हैं। तो इसलिए मैं ज़्यादातर इसी की हेल्प लेती हूँ। और मैंने अभी तक जितने भी Makeup किए होंगे, उन सारी वीडियोस में मैंने इसी तरह से आईब्रो सेट किए हैं। और देख सकते हो किस तरह से सेट कर रही हूँ मैं। सबसे पहले आपको लाइन ड्रॉ कर रही है जिस तरह से। अच्छा अगर आपकी ड्राइंग अच्छी है तो भी आप बहुत अच्छे से इसको कर सकते हो, क्योंकि ये एक क्रिएटिविटी होती है और काफ़ी मीन्स इंटरेस्ट के साथ की जाती है। तो इसलिए अगर आपको इंटरेस्ट है पार्लर में, Makeup में, तो ज़रूर आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से कर सकते हो। और अगर आप इस video को देख रहे हो तो डेफिनेटली आपको इंटरेस्ट है तभी आप देख रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपने आईब्रो सेट कर रहे हैं, जितनी भी आपको लंबी रखनी है आप यहाँ से लंबी भी आईब्रो रख सकते हो और जितनी पतली करनी है उतनी भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस वाले ब्रश की मदद लेंगे जो कि मस्कारा ब्रश होता है, तो इससे हम अपने आईब्रो को हल्का हल्का सा सेट करेंगे। देखो किस तरह से सेट कर रही हूँ, ठीक है। आगे से आपको बहुत ज़्यादा डार्क करके नहीं रखनी है, हल्की हल्की सी रखनी है। और मेरा ये स्पेस कहीं कहीं से मुझे थोड़ा सा ब्लैंक नज़र आ रहा था, इसलिए मैंने इसे फिल कर दिया। तो अब देख सकते हो कैसा लुक आ रहा है और इस वाले आईब्रो में भी थोड़ा सा लग रहा है, तो चलिए इसमें भी कर देते हैं। और अब यहाँ से आगे से भी देख लीजिए दोनों आईब्रोज बराबर हो रही है या नहीं हो रही है। अगर आप चाहो तो इसको थोड़ा मोटा भी रख सकते हो, मोटी आईब्रोज भी कर सकते हो। तो अब हम यहाँ पे क्या अप्लाई करेंगे, लाइनर। तो अब हम यहाँ पे लाइनर लगाएंगे। I hope ये लाइनर आपको अच्छे से समझ आएगा। तो यार कैमरा इस तरह से सेट हो रखा था कि आपको नज़र भी नहीं आ पा रहा है, तो उसके लिए सॉरी। और लाइनर के ऊपर मैं कोई दूसरी video बना दूंगी जिसमें आपको अच्छे से समझ आएगा कि लाइनर किस तरह से लगाते हैं। और जब हमने लाइनर नहीं भी लगाया था इनकी आंखों में, तब भी बहुत ज़्यादा पानी आ रहा था। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो पहले तो मैंने सोचा कि यार लाइनर नहीं लगाती हूँ, फिर यार लाइनर नहीं लगाते तो उसमें मतलब Makeup में लुक नहीं आते हैं, तो इसलिए फिर भी मैंने थोड़ा सा लाइनर लगाया वाटरप्रूफ। और यहाँ पे हम अब इनकी आईलैशेस लगाएंगे। तो सबसे पहले हमने आईलैशेस ले लेनी है और इनकी आई शेप की वजह से इसको कट कर लेना है, जितना भी मतलब आपको लंबी रखनी है उस हिसाब से, ठीक है। बहुत ज़्यादा लॉन्ग भी मत करना क्योंकि फिर आगे की साइड आके चुभने लगती है। तो यहाँ पे हमने ये आईलैशेस का गम लगाया और इसके बाद हम इनको आई आईलैशेस को सेट कर देंगे, ठीक है। देखो किस तरह से सेट किया, सबसे पहले लगाया और फिर ब्रश की मदद से हल्का हल्का सा उसे दबा दिया। तो इसी तरह से हम दूसरी आईलैशेस भी करेंगे, इसी तरह से लगाएंगे और फिर इसे सेट कर देंगे। देखो किस तरह से इसको दबा के रखना है, हल्का हल्का सा दबाएंगे और आपकी जो आईब्रो है वो अच्छे से सेट हो जाएगी। देखो अगर आपका गम अच्छा है, मीन्स गम मीन्स आपका जो गोंद अच्छा है, आईब्रोज का जो गोंद होता है वो अच्छा है, तो इजीली आपकी आईलैशेस चिपक जाएंगी। तो देखो यहाँ पे हमने अच्छे से कर दिया और इनका Makeup भी देख लो धीरे धीरे ऑब्जर्व होता जा रहा है और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। तो अब हम इन पे अप्लाई करेंगे, लिपस्टिक लगाएंगे। तो अब हम लिपस्टिक डायरेक्ट हम ब्रश की मदद से, ब्रश से नहीं अप्लाई करेंगे, मीन्स लिपस्टिक का जो ब्रश होता है इसका अलग से जो ब्रश आता है उससे अप्लाई करेंगे। सबसे पहले आउटिंग करेंगे, आउटलाइन बनाएंगे ताकि अगर आपके लिपस्टिक फैल भी जाती है तो उसे आप कवर कर सको। अगर आपने डायरेक्टली लिपस्टिक से अप्लाई कर दिया तो आपकी लिपस्टिक फैल गई तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है यार, बेस ख़राब हो जाता है। इसलिए आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है और शेप देनी है। शेप देते समय आपको ये देखना है कि आपकी जो शेप है वो इक्वल है या नहीं है। कभी-कभी हो जाता है थोड़ा सा मोटा पतला या फिर ऊपर नीचे भी हो जाता है, तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना है और आपको इसी ब्रश की मदद से आपकी जो लिपस्टिक है वो सेट करनी है। I hope ये video आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, तो video को फुल जरूर देखिए और यहाँ तक पहुँच गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और video को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हम जो इनका Hairstyle बनाने वाले हैं ना वो सच में बहुत ही ज़्यादा गजब होने वाला है, बहुत औसम होने वाला है। तो यहाँ पे मैं इनके लिपस्टिक फिल कर रही हूँ, देखो किस तरह से कर रही हूँ वो भी आप अच्छे से देख लीजिए। और ये काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है क्योंकि बहुत सारे मैंने पार्लर वाले देखे हैं कि मीन्स क्या करते हैं, अगर Makeup कर रहे हैं तो लिपस्टिक से ही अप्लाई कर देते हैं। ठीक है, अगर वो ब्यूटिशियन है, उनकी इस पर परफेक्ट है उनका हाथ, तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर आप फ्रेशर हो तो आपको ब्रश की मदद ज़रूर लेनी चाहिए। मैं इन कामों में बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेती हूँ क्योंकि अगर बेस ख़राब हो जाता ना तो सच में चेहरे की वाट लग जाती है। तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं करना, मुझे रिस्क नहीं लेना बिल्कुल भी, इसलिए मैं अपने लिपस्टिक को ब्रश की मदद से लगाती हूँ। यहाँ पे मैं काजल लगा लूँगी और काजल लगाने के बाद इनकी आंखों में बहुत ज़्यादा पानी आ रहा था तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी, बहुत ही ज़्यादा पानी आ रहा था, मीन्स बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे इनका बेस तैयार हो चुका है, लिपस्टिक भी हमने अप्लाई कर दिया। अब आप देख सकते हो इनका बेस कैसा लग रहा है। तो यहाँ पे अब हम हम करते हैं इनका Hairstyle. तो Hairstyle करने के लिए सबसे पहले इनके हेयर पे क्रिम्पिंग कर लेंगे, क्योंकि क्रिम्पिंग करने के बाद इनके जो हेयर है वो थोड़े फूले फूले से हो जाएंगे, हैवी से लगेंगे और हम जो भी Hairstyle बनाना चाहते हैं वो अच्छे से बन जाएगा। तो यहाँ पे हम इनको क्रिम्पिंग करेंगे, ठीक है, पूरे हेयर पे तो नहीं करेंगे, हाफ हेयर पे करेंगे क्योंकि हमें हाफ की नीड है। तो इस तरह से आप क्रिम्पिंग कर लो। अगर आपने क्रिम्पिंग की video नहीं देखी है तो video देख लीजिए, इसके ऊपर मैंने अलग से भी video बना रखी है। और जब भी आप क्रिम्पिंग करते हो तो आपको ध्यान रखना है कि जड़ से लेके नहीं चलना है, क्योंकि हो सकता है इसकी जो हीट होती है ना वो आपके हेड पे लगे और आपको ऐसा लगे कि आप जल गए जल गए हो। तो ऐसा नहीं करना है, आपको इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। आपको अपने बालों पे किस तरह से क्रिम्पिंग करनी है ये देख लीजिए। और जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया कि इसके ऊपर मैंने वीडियोस बना रखे हैं, वो भी जाके देख लीजिए। अगर आपके पास कोई न्यू topic है कि मैम हम इस topic पे video चाहते हैं तो प्लीज़ इस topic पे video बनाइए, तो प्लीज़ कमेंट में मैं पूरी कोशिश करूँगी उस topic पे video बनाने के लिए। और आपका कोई अलग से सजेशन है कि मैम ये चीज़ ज़रूरी है या फिर ये करिए तो फिर मैं उसके पे भी वर्क करूँगी। तो इसलिए मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि मुझे नीड है आपके फीडबैक की, क्योंकि जब भी आप फीडबैक देते हो तो मैं उस पर काम करती हूँ और आपका फीडबैक मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। मेरी जो भी इम्प्रूवमेंट है उसको अच्छे से इम्प्रूव करता है, जो भी मेरे चैलेंजेस हैं। तो ये वीडियो एक चैलेंजिंग वीडियो है और मैंने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया है। देखो अभी भी इनकी आंखों में थोड़ा थोड़ा सा पानी आ रहा है, अगर आप देख सकते हो तो। तो यहाँ पे हमने इनको, इनके आंसुओं को बहुत ज़्यादा रोकने की कोशिश की है। और फ्रेंड्स अगर कभी कभी बोलते समय गलती हो जाती है ना कि जल्दी जल्दी में हम बोलना कुछ चाहते हैं और निकल कुछ जाता है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, बट मैं पूरी कोशिश करती हूँ आपके लिए एक अच्छे तरीके से वीडियो बनाने की, ठीक है। तो आज मैं थोड़ा सा मेरे को फील अच्छा नहीं हो रहा था, मीन्स आज मेरी थोड़ी सी हेल्थ ठीक नहीं थी, इसलिए मेरी हालत ऐसी लग रही है। तो प्लीज़ कोई भी बैड कमेंट मत करना, ठीक है। तो हमने ये यहाँ पे हमारी क्रिम्पिंग हो गई और देखो हमारे एक दो लेयर रह गई हैं जिन्हें हम करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे अब देख सकते हो हम इसे कॉम करके देख लेंगे अगर हमें एक दो लेयर की ज़रूरत है। देखो यहाँ पे अब हमारी क्रिम्पिंग फाइनल हो चुकी है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेक्शन निकालेंगे, सेक्शन ले लिए। इसके बाद अपने हेयर को डिवाइड करेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हम अपने लेयर को पार्टीशन करेंगे। तो पार्टीशन करने के बाद क्या होता है, आप अपने Hairstyle के अकॉर्डिंग जो भी आप Hairstyle बनाना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप कर लीजिए। और यहाँ पे हम पीछे की साइड पौनी करेंगे। तो पौनी करते हुए मैं आपको दिखाती हूँ जरा, देखो इस तरह से आपको कॉम करना है। और अभी देखो मैं आपको रबड़ लगाते हुए भी दिखाती हूँ। तो यहाँ पे इस तरह से रबड़ लगानी है ये, ठीक है। अगर आपके पास मोटी वाली रबड़ है तो वो लगा लीजिए, अगर पतली वाली है तो इस तरह से लगा सकते हो। इस तरह से लगाने पे ये होता है कि आपकी जो रबड़ है वो अच्छे से बालों में, मीन्स अच्छे से बालों में पकड़ बना लेती है और बाद में खुलने का भी कोई डर नहीं रहता है। जब भी आपको इस टाइप की रबड़ बाद में खोलनी हो तो इसको खोलना नहीं है, इसको सीधे कट कर देना है सीजर की मदद से, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पिन कर दी और यहाँ पे इसकी, ताकि ये निकले ना, टूटे ना, इसलिए इसको एक और बार पिन कर दिया, ठीक है। अब देखना मैंने यहाँ पे इनका मांग टीका सेट कर दिया है। जैसा कि इनके मांग टीके में इनकी चैन कम थी इसलिए यहाँ पे मैंने थ्रेड की हेल्प ली है। तो जब भी आपका टीका छोटा हो तो आप वहाँ पे थ्रेड यूज़ कीजिए, उसके बाद उसे पीछे की साइड से पिन से टक कर दीजिए। और फ्रंट से देख लीजिए टीका ऊंचा नीचा तो नहीं हो रहा, लंबा चौड़ा तो नहीं हो रहा। तो ये चीज़ें जज करने के बाद अब स्टार्ट करना है आपको अपना Hairstyle. तो Hairstyle करने के लिए हम पहले अपने सेक्शन डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद इसको अच्छे से कॉम करेंगे और जो भी Hairstyle बनाना है वो आप देख लेना किस तरह से बनाओगे। तो यहाँ पे मैंने किस तरह से लिया है, मैंने तो सबसे पहले यहाँ पे सेक्शन डिवाइड किए, इसके बाद एक लेयर उठाई, उसको फोल्ड किया और जो हमारे हाथ में डोनेट था उसको साइड में रखा और यहाँ पे एक दूसरी लेयर उठाई और उसके साथ मिक्स करके उसको फोल्ड करते हुए चले।
तो इसी तरह से हमें अपनी लेयर उठाती जानी है, जैसे जैसे हमने पहली लेयर उठाई है, इसी के बाद इन्हें फोल्ड करते हुए चलना है। बहुत ही सिंपल स्टाइल है, बहुत ही सिंपल तरीका है, लेकिन बहुत अच्छा लगता है इसे करने के बाद। तो आप लोगों को ऐसे करना है, सबसे पहले आपको फोल्ड कर देना है। देखो किस तरह से फोल्ड कर रही हूँ वो भी देख लीजिए, और इससे पीछे की साइड टक कर देना है। देखो मैंने आपको यहाँ पे पिन लगाते हुए भी दिखाया है, ठीक है। ये हमारा यहाँ से एक मजबूती हो गई। अब हम आगे जो हमारी लेयर बची है इसको थोड़ा सा उठा देंगे ताकि ये पफ की तरह उठा उठा सा नजर आए। इसके बाद हम यहाँ से सेक्शन डिवाइड करेंगे, किस तरह से कर रही हूँ वो भी आप अच्छे से देख सकते हो। और जो चीज़ें हमने अभी पहले वाले में की है इसी तरह से हम यहाँ पे भी करेंगे। तो सबसे पहले करना क्या है आपको, आपको हेयर डिवाइड कर लिया, इसके बाद हेयर स्प्रे करा और इसके बाद हम लेयर उठाना शुरू करेंगे। तो इस तरह से हमने सबसे पहले एक पहला सेक्शन लिया, इसको हल्का सा फोल्ड किया, इसके बाद दूसरा सेक्शन लेंगे, उसको भी हल्का सा फोल्ड करेंगे। जिस तरह से हमने पहला वाला बनाया है पफ, इसी तरह से इसको भी बनाएंगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है, कोई भी कर सकता है। नॉर्मल बेसिस पे भी आप लोग इस टाइप का कुछ Hairstyle करते होगे। तो मैंने पूरी कोशिश की है आपको अच्छे से अच्छे करके सिखाने की, और मुझे उम्मीद है अब आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि इतना तरीके से, इतना स्लो तरीके से मैंने आपको यहाँ पे बताया है। और कोई भी कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और देखिए इनके बेस, देखिए यहाँ पे इनका बेस अच्छे से सेट हो चुका है। और यहाँ पे हम अपने Hairstyle पे हल्का सा क्या करेंगे, स्प्रे कर देंगे। और यहाँ पे थोड़ी सी लाइन ड्रॉ करने की कोशिश की है मैंने। तो आपके जो ये थोड़े थोड़े हेयर आते हैं ना, इसको क्लीन कर लीजिए। और इसके बाद इसी तरह से जैसे आपने एक साइड से लेयर उठाई थी, अब इधर से क्या करेंगे, सेंटर की मांग निकाल लिए। इसके बाद इसे हम ऊपर की साइड से कर्ल्स टाइप में करते जाएंगे, ठीक है। राउंड राउंड करना है, राउंड राउंड करना बहुत ही आसान होता है, बहुत ईजी Hairstyle है। और ऐसा तो हम नॉर्मली करते हैं फ्रंट से, जब हमारे हेयर कटिंग वाले हेयर होते हैं ना, तो इसी तरह से हम क्लिप करते हैं। तो इसी तरह से आपको करना है जिस तरह से मैंने किया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, सेकंड लेयर भी ऐसी लेंगे। अगर आपको फर्स्ट में समझ नहीं आई है तो I hope इसमें तो बहुत अच्छे से समझ आएगी, और मैंने काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश की है। आप चाहो तो यहाँ से थोड़ी सी लेयर छोड़ सकते हो अपने कर्ल्स वगैरह के लिए, ठीक है। तो इन्होंने मना किया था कि मुझे कर्ल्स नहीं रखने, इसलिए मैंने इनकी लेयर नहीं छोड़ी। तो यहाँ पे जो हमारा Hairstyle है देखो बन चुका है, और यहाँ पे हम इसे थोड़ा सा फुलाने के लिए इसको थोड़ा थोड़ा सा उठा देंगे, ठीक है। तो उठाने का तरीका देख लो किस तरह से उठाते हैं। तो अब हम करेंगे बैक साइड से Hairstyle, ठीक है। तो यहाँ पे हमने अपने फ्रंट तैयार कर लिया। अब हम, हम हमने जो पीछे की साइड क्या करा था, हमने पौनी कर रखी थी, यहाँ पे डॉर्नल लगाया है, इसको पिन की मदद से कवर कर लीजिए। वैसे एक दो पिन में भी अच्छा से टिक जाता है। और यहाँ पे यार एक सिचुएशन क्रिएट हो गई थी कि मेरे पास जो जूड़ा पिन है वो खत्म हो गई थी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, हम अपनी बॉब पिन की मदद से इसको जूड़े को बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने बॉब पिन की मदद से इस जूड़े को बनाएंगे और देखना कितना अच्छा बनेगा ये। तो यहाँ पे जो मैं कर्ल हेयर बना रही हूँ, ये जो कर्ली करके मैं जूड़ा बना रही हूँ, ये हमें कर्ली करना है, उसके बाद इसमें बॉब पिन अप्लाई कर देनी है। तो जैसे हमने बॉब पिन से किया है इसी तरह से देखो सबसे पहले लेयर उठानी है, इसके बाद कर्ल बनाना है, इसके बाद क्या करना है, पिन से अटैच कर देना है। अगर आपको कर्ल्स बनाने में कोई दिक्कत है तो आप दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिए, ज़रूर आ जाएगा। इतना मुश्किल भी नहीं है, बहुत आसान है। और मैं इस चैनल पे आपके लिए कुछ ना कुछ न्यू लेके आती हूँ, बहुत ही आसान तरीके से लेके आती रहती हूँ। तो मुझे नहीं लगता आपको कोई कंफ्यूजन होने वाली है। और यहाँ पे देखो किस तरह से मैं लेयर ले रही हूँ, इस तरह से, और इसको फोल्ड करके मैं टक कर देती हूँ। तो यहाँ पे हमारे जो आगे वाले हेयर थे, इसमें से मैं पिन को रिमूव करूँगी और इसके बाद इसको हल्का सा और फोल्ड करूँगी और यहाँ पे हम इसको बॉब पिन की मदद से अटैच कर देंगे। तो यहाँ कर दिया, इसके बाद हम इसका भी कर्ल्स बना देंगे और कर्ल्स बनाने के बाद क्या हमारा जो Hairstyle है वो तैयार हो जाएगा। जो ये लेयर बची है इसको भी कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा Hairstyle है वो हमारा बन चुका है और इसको थोड़ा सा फुलाने के लिए, इसको गुलाब जैसा दिखाने के लिए इसको बाउंस को थोड़ा थोड़ा खिलखिले से कर देंगे। और जो हमारा थ्रेड नजर आ रहा था, आप चाहो तो उस पर लाइनर भी अप्लाई कर सकते हो, वैसे नजर नहीं आ रहा, इसको हमने हाइड कर दिया है बालों से। तो ये हमारा फाइनल Makeup हो चुका है। आई होप ये video आपको बहुत अच्छी लगी होगी, क्योंकि इसमें हमने किया है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क। तो प्लीज़ सब्सक्राइब दी चैनल और पहले Makeup देख लो यार, कितना गजब का Makeup लग रहा है, Hairstyle देख लो और बिफोर आफ्टर की वीडियोस देखना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखो यहाँ पे कितना अच्छा लुक आ रहा है इनका, प्रॉपर ये तैयार होके कितनी ज़्यादा प्रेटी लग रही हैं। तो अगर video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। And thanks for watching video. मिलते रहेंगे आपके साथ न्यू न्यू video के साथ। अगर आपका कोई चैलेंज है, अगर आपका कोई topic है तो प्लीज़ शेयर कीजिए मेरे साथ, मैं पूरी कोशिश करूंगी उसके ऊपर video बनाने की। और लाइव सेशन में मैं आपके लिए लेके आती रहती हूँ। तो अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप वहाँ पूछ सकते हैं।
हेलो मैडम, कैसे हो?
I am fine.
ओके, तो आपने Makeup कराया जैसा कि हमने आपको कल ही बताया था, तो कैसा लगा आपको?
Yes. बहुत बहुत नाइस, ब्यूटीफुल।
नाइस लगा। अच्छा, तो my dear friends, आप सभी लोग देख सकते हो इनका हमने Makeup किया है। थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगा है क्योंकि स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो रही थी, लेकिन मैंने पूरे एफर्ट्स लगा के कोशिश की है अच्छे से अच्छा बनाने की। आई होप इनके फैमिली वालों को भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये है इनका फाइनल लुक Makeup के बाद। तो आई होप आप लोग इस Makeup को लाइक करोगे और video पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, video को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक न्यू video के साथ, तब तक bye bye, take care, see bye bye.